हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहोतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारी यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज की जो वीडियो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट होने वाले है और ये जैसा कि आपने थमनल में देखा कि ये आपके होस उडा देगी दोस्तों बिलकुल सच कह रहा हूँ ये वीडियो देखके आप बिलकुल हैरान रहे जाएंगे कि यूजी स और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों और पूरी देखना इस वीडियो को इस वीडियो आपको हर एक चीज पता चलेगी कि यूजी सी नेट वो किस तरह से कोशन देता है और अगर आप ये वीडियो दे कोशन पेपर है ठीक है इसके अंदर हम कोशन नमबर देखते हैं कोशन नमबर हमारा साइद 20 है वो ये देखे दोस्तों ये हमारा कोशन नमबर 22 है थोड़ा मैं जूम कर देता हूं आपको अच्छे से दिख जाएगा यह देखिए तेल की कीमत में 25 परतिशत की विरिद्धी हुई यदि खर्चा नहीं बढ़ाया जा सकता है तो उपभोग में कमी और मूल उपभोग के वीच अनुपात हमें पता करना है ठीक है य यह देखिए दोस्तों यह हमारे पास पेपर फर्ष्ट जून 2012 का कोशन पेपर है और कोड एड डवलू इसके अंदर हम देखते कि यही कोशन किस तरह से रिपीट हुआ है अब इसमें देखिए दोस्तों यह रहा हमारा कोशन नमबर 20 पेट्रोल की कीमत में 25 परतिशत व्र किले भी इन्होंने 25 परतिशत की बात की थी और अब भी यह 25 परतिशत की बात कर रहे हैं यानि कि डिट्टो कोपी कोशन है और अब हम यह देखते हैं दोस्तों यही कोशन दुबारा यानि कि तीसरी बार यह कोशन कब आया है अब यह देखिए दोस्तों आपके सामने यू पारा question number 26 है, इसके अंदर इन्होंने कहा है कि in a new budget the price of petrol rose by 25% by how much percent must a person reduce his consumption so that expenditure on it does not increase, इसका मतलब यह है दोस्तों कि price जो पेटरोल का price है वो 25% बढ़ गया है तो एक व्यक्ति को अपना कितने परती से अपना खर्च कम करना चाहिए ताकि उसकी जिंदगी पे कोई effect ना पड़ तो दोस्तों यहाँ पे आप बिल्कुल असानी से देख सकते हैं बिल्कुल डिट्टो कोपी यही हमारा question 2012 के अंदर आया था और यही अब 2019 के अंदर आ गया है और इसके अंदर सबसे खास बात यह है दोस्तों इसकी जो statement और इसका जो answer है बिल्कुल सेम है डिट्टो कोपी इस cancer हर बार सेम अता है तो आप यह question बिल्कुल असानी से देख सकते है कि कि किस तरह से question repeat हुआ है और अब हम यह देखेंगे दोस्तों की यह question हमें किस तरह से करना है तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से UGC net के अंदर डिक्टो कोपी question repeat होते हैं और दोस्तों हमने और भ दोस्तो हमने एक paid whatsapp group भी बनाया है उसके अंदर हम आपको PDF भी देते हैं जो question डिटो को repeat होते हैं हर topic में हमने वीडियो बना रखे और PDF बना रखे वो paid group के अंदर हम आपको देते हैं प्लस में हम दोस्तो आपको 2012 से लेके 2019 तक जितने वी question आये हैं जैसे research के जो question आये वो हमने अलग करके teaching के हमने अलग करके हैं communication के हमने अलग करके उन सभी को आप देख के बिल्कुल असानी से पता कर सकते हैं कि ऐसे कौन से question है जो बार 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 question paper में repeat होते हैं और दोस्तो उन question को करके आप बिल्कुल असानी से अपना net plus jrf ले सकते हैं तो दोस्तो अगर आप चाहे तो वो हमरा paid group जोइन कर सकते हैं और उसके साथ साथ दोस्तो हम आपको उसमें 10 unit की PDF study notes भी देते हैं theoretical notes देते हैं और आपको अच्छे से study करवाते हैं और किसी तरह की अगर आपको कोई प्रेशानी होते हैं तो हम आपके WhatsApp पे सभी सवालों का जवाब दे देते हैं तो दोस्तो अगर आपको वो हमारा group जोइन करना है तो आप group जोइन कर सकते हैं और आप हमें इस number पे WhatsApp message कीजिए हम आपको पूरी detail दे देंगे कि किस तरह से आपको हमारा एक group जोइन करना है चलिए दोस्तो अब हम देखते हैं कि ये पेटरोल की कीमत वाइं वृध्धी वाले question किस तरह से किये जाते हैं दोस्तो इसमें जो एक खास बात होते हैं वो ये होती है कि जो कीमत है कीमत के अंदर वृध्धी दे हुई होते हमें कुछ percentage और हमें ये कहा जाता कि हमारा जो खर्च है उसके अंदर कितना खर्च कम करना चाहिए ताकि हमारा जो है वैवस्ता वो बिगड़े नहीं तो ये होता है विसके अंदर कि किसी वृष्धी का ए पर्टिश्त मुल्य बढ़ा दिया जाता है रो उसके बाद हमें पूछा जाता कि हमारा जो खर्च है खर्च हमें कितने पर्टिश्त कमी करनी चाहिए तो ये देखी इससे हम किस तरह से करेंगे अब देखे इसका जो formula है यह है मुल्य वृद्धी पर खर्च में कमी इक्वल टू किस के होगी सो गुना में ए यह होता है जितने परतिसत हमें बढ़ाने के लिए कहा जा रहा है यहां पर किमत में 25 परतिसत वृद्धी हुई है तो यहां एक ही जिगा 25 परतिसत आ जाएगा और बटे में सो जमा मे यानि कि 25 ही यहां पर आएगा अब देखे इस कोशन को हम करके देखते कैसे यह कोशन आएगा इसमें कहा है कि पेटरोल की केमत में 25 परतिसत की वृद्धी होती है तो यह इस फॉर्मले में रखके देखते है तो यह रखा हमने सो गुना में 25 यह आ गया हमारा दोस्तों 25 सो आ गया धाई हजार आ ठीक है धाई हजार और नीचे दिया है सो जमा में यानि कि सो जमा में पत्चिस ही हो गया एक सो पत्चिस हो गया यहां पर हम लिखे लेते हैं एक सो पत्चिस हो गया तो यह दोनों की दोनों की दोनों हमारे पास ही आजएगा पत्चिस सो बटा में ए 125 यह हमारे पास आ जाएगा जब डाई हजार को जब हम 125 से डिवाइड करेंगे या काटेंगे तो यह 20 परशेंट आएगा यानि कि 20 आनसर इसका आएगा यहाँ पे ए इसका उप्शन ए बिलकुल राइट उप्शन इसका हो जाएगा तो इस तरह से हमें बिलकुल असानी से कि वृद्धी की जगे अगर वो कह देते कि कमी की जाती है तो हमारा के आएगा कमी आएगा तो दोस्तों यहाँ पे माइनेस हो जाएगा जब कि वृद्धी होगी तो यहाँ पर पलस हमें लगाना है तो इस तरह से बिलकुल असानी से कौशन कर सकते हैं और आगे देखते दोस्तों आगे ये हमारा जून 2011 के अंदर कोशन आया था इसके अंदर भी वह है दोस्तों सेम टो सेम बात है तेल की कीमत में 25% की वृद्धी हुई यदि खर्च बढ़ाने की अनुमती नहीं यानि कि खर्च नहीं बढ़ा सकता तो खपत में कमी वही बात आगी दोस्तों या सबसे पहले इसमें खपत में कमी की ये बात पूछ रहा है तो यहां पे हमने देखा कि खपत में कमी कितनी परतिसत करनी पड़ेगी बीस परतिसत करनी पड़ेगी तो यहां पे खपत में कमी हम यहां पे निकाल लेते हैं कि बीस परतिसत हमारा आ गया यह दोबारा निकालन की जरूरत नहीं है अब आगे देखते हैं खपत में कमी और मूल खपत के बीच का अनपात क्या है ये हमें पता करना है अब देखे पहले हम मानके चलते कि सो परतिस्ट जो है खर्चा करते थे उसके बाद क्या कि बीस परतिस्ट हमने कम कर दिया तो अब इन दोनों के बीच का जो अनपात है वो हमें निकालना है अब देखे खपत में कमी कितने परतिशत की है हमने 20 परतिशत की है और टोटल खपत कितनी होती थी है मान के चलते हैं 100% हमारी खपत होती थी अब देखे इन दोनों के बीच में अनपात कितना होगा अब इन दोनों के बीच में जो अनपात होगा दोस्टों वो हमारा एक अनपात पांच होगा तो एक अनपात पांच ये آپसटंस नमबर C के अंदर हमारा answer है दोस्टों मैं उम्मीद करता हूँ आपको इसमझ में आ गया होगा चलिए मैं एक वार फिर से आपको समझा देता हूँ देखे हमारी खापत में कमी कितनी हुई 20% हम अब कम खर्चा करना शुरू कर दिये हैं ठीक है अब ये कहरा कि खापत में कमी और मूल खापत के बीच का अनपाथ तो ये देखना खापत में कमी 20% और मूल खापत हम माल लेते हैं 100% पहले करते थे तो अब इन दोनों के बीच का जो रेसो होगा वो होगा एक रेसो फाइव तो इस तरह से हम ये आनसर निकाल सकते हैं दोस्तों ठीक है अब हम अगला कोशन देखते हैं तो ये 24 जून 2019 में अभी जो हमारा एक्जाम हुआ था उसके अंदर आया था इसके अंदर देखिए वही कोशन है एक बजट में पेट्रोल की किमत में 25% की वृद्धी हुई ठीक है वही बात सेम चलती हुआ रही है तीसरे कोशन में भी किसी व्यक्ति को अपनी खपत में कितने परतिसत की कमी करनी चाहिए ताकि उस पर खर्च नए बढ़े अब देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट भी सही है और जो परतिसत वृद्धी है वो भी सेम दे रखिए तो इसका आंसर है तो वो भी हमारा बिलकुल सेम आई यहां यानि की बीस परसेंट इसका आंसर आएगा और वो मैंने आपको बताया था कि किस तरह इसे होगा सो गुना में पच्छिस बते में सो जमा में पच्छिस यह मैंने आपको बताया था तो इस तरह से करके देखना या यह जो सवाल आपका बिलकुल असानी से आ जाएगा अब देखें दोस्तो एक चीज और आती है अब यह तो बात होगी हमारी पैटरॉल की कीमत में बृध ही होगी लेकिन कई तरह के कोशन ऐसे हैं जिनके अंदर नहीं वरित वरित की तरीजया व्यास और जो हमारे आयत होते हैं यानि के रेक्टेंगल होते हैं उनके वारे में भी कई कोशन आये हैं तो वो कोशन हम किस तरह से करेंगे सब सब पहले हम कोशन देख लेते हैं कि किस तरह से आये यहाँ पे देखिए यदि एक वृत की तरीजा 50% तक वड़ जाती है तो उस वृत की प्रिधी की सीमा तक बढ़ेगी यहाँ पे यह सरकल की बात करें सरकल का जो रेडियस है 50% बढ़ जाता है तो उसका पैरा मेटर कितने परतिसत बढ़ेगा यह हमें बताना है और उसके बाद देखिए यह दोबारा फिर 2007 के अंदर आया था वृत की तरीजा 50% बढ़ जाती है तो उसके अगशेतर फल में कितनी वृत ही होगी उसके बार देखिए जैसे ये आया है आयत के बारे में आया है एक रेक्टेंगल के बारे में आया है कि रेक्टेंगल की जो लंबाई और चोड़ाई एक एक परतिशत बढ़ जाती है तो उसका जो छेतर फल है उसमें कितना डिफरेंट्स आएगा वो हमें बताना है उसके बा बात करते हैं व३i यहां कि जो सर्कल जो होता है हमारा यहां पर आप इंगलिश में भी देख सकते हे कॉशन हमने इंगलिश में भी लिखा हूँ यहां कि जो सर्कल है सर्कल की की त्रीजिया यानि की रेडियस अब हम किसे कहते हैं चलिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं यह जैसे मान के चलते हैं हमारा सरकल है रेडियस होता है दोस्तों यहां से लेके यहां तक की जो दूरी होते हैं उसे हम रेडियस कहते हैं तो यह कहरा कि किसी सरकल की ए परतिशत रेडियस बढ़ा दी जाती है तो उसकी प्रिधी प्रिधी माने तो पैरामेटर यानि कि पैरामेटर में क्या डिफरेंस होगा अब पैरामेटर की बात करें तो पैरामेटर क्या होगा देखें पैरामेटर भी मैं बता देता हूं पैरामेटर क्या होता है जैसे कि कोई बंदा यहां से चला और घूम फिर के यहां से यहीं पे आ गया, यह जो दूरी होती है, इसे हुम कहते हैं दोस्तों पैरामेटरिया प्रीधी कहते हैं, तो इसमें जो question है, इसमें पोच था है कि कि进 Weihnachtskund की जो radius है, यानिकी 50% बढ़ा दी जाती है, तो उसके पैरामेटर में कितना पर्षेंट बदलाओ होगा तो इसका जो नावानुसर होता हुता है दोस्तों वो सिम्पल है जिदी किसी वुरत की तिरिजा ए पर्षेंट बढ़ाई जाती है तो उसकी प्रिधि में ए पर्षेंट की ही बढ़ूत्री होगी यह बिलकुल रेसे ही आएगा दोस्तों जैसे यह देखे इसने 50% रेडियस बढ़ाई है तो इसका जो पैरे में पैरामेटर है दोस्तों वह भी 50% भी बढ़ेगा जितना रेडियस बढ़ेगा इसके अंदर ज्यादा सोचने समझने की बात नहीं बस आप यह बात ध्यान में रखना कि यहां पर रेडियस ब सकते हैं किस तरह से अगर हम रेडियस बढ़ाते है तो उसका जो पार मिटर वह सेम TWO सेंटाता है यहां पर आप देख लेना और किसी भी दुस्त को कोई भी प्रोबलम हो इस और तो वह हमसे पूछ सकते हैं हम आपके सभी सवालों का जवब देने की पूरी पूरी कोसिस करे और आगे दोस्तों आगे हमारे पास ये दिसम्बर 2007 के अंदर कोश्चन आया था इसके अंदर काया कि किसी वृत की तरिज्या 50% बढ़ जाती है अब देखिए यहां भी इसने यही का था वृत की तरिज्या 50% बढ़ जाती है लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है वह देखते हैं देखिए यहां पे इन्होंने का है कि उसके अच्छतर फल में वृत धी हुई यहां पे जो एरिये की बात चल रही है और यहां पे क्या है दोस्तों यहां पे हमारे पैरामेटर की बात चल रही है यानि कि इसकी प्रीधी की बात चल रही है प्रीधी की तो यह चीज हमें ध vormula है वो अलग होगा दोस्तों उसका formula क्या होगा उसका formula हम देख लेते हैं देखिए कि ये जो formula है झाला दो स्वाले जितने भी हमारे आयत है और थे और हमारा जो सरकल है उसके ओपर ये देखिए इसके अंदर क्या होता है यदि किसी दो भुजा वाली आकरती जैसे आयत वर्ग या वृत ये वृत के अंदर वैसे दो भुजा नहीं होते लेकिन फिर भी इस पे लागू होता है में एक्स परतिशत की वृती होते है तो उसका अक्छेतरफल का फॉर्मूला ये है उसका फॉर्मूला ये है सो जमा में ए सो जमा में बी ये कर लिया हमने बटे में सो और माइनस में सो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें ये लागू किस तरह से होगा तो इसमें होगा दोस्तो यहां पर सबसे पहले हम देखते हैं ब फिर बटे में 100 कर लिया हमने और फिर माइनस में 100 करेंगे तो अब देखते यह क्या होगा 150 की जब हम 150 से गुना करेंगे तो यह आएगा दोस्तों हमारे पास जब हम 150 और 150 को गुना करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आएगा मैं यहां पे थोड़ा यहां पे लिख देते हैं यह आएगा डवल टू फाइव डवल जिरो आजएगा अब बटे में यहां पे सो है यहां पे यह देखी यह सो है हमारा तो दो जिरो से दो जिरो कट गी अब हमारे पास क्या गया दोस्तों दोस्तों पत्चिस आगया अब दोस्तों पत्चिस में यह देखी यहां पे हमारे प बारे में अब हम अगला कोशन देखते हैं दोस्तों अब देखिए इसने यही बात कही है कि जब एक आयत के लंबाई और चुड़ाई में एक एक परसेंट की तूरूटी की जाते है तो आयत के एक छेतर फल में तूरूटी क्या होगी अब इसमें सेम टू सेम यही लगेगा दोस्तों यह जो कोशन यह जो फॉर्मूला है यह हमारा लगेगा यह जो है हमारा ठीक है यह आप इसके अंदर करके देखना इसके अंदर क्या करोगे सो जमा में एक सो जमा में एक और बटे में सो माइनस में सो इस तरीके से आप यह करके देखना आपको यह कोशन बिलकु फॉर्मूला लगेगा यह तीनों के तीनों कोशन आप करके देखना दोस्तों अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रोब्लम आती है तो हम इवनिंग की वीडियो में आपको यह करवाएंगे सभी के सभी तो सबसे पहले आप प्रैक्टिस करके देखना सभी कोशन करके देखन अगर कोई प्रोब्लम आती है तो हमें बताना तो दोस्तों आज के लिए वसीतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो उसी वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए, comment कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का वटन जरूर दबाएए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियो को सानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों